हेलो स्टुडेंट्स आप सब लोग IFT के एप्लिकेशन का वेट कर रहे होंगे एप्लिकेशन आउट हो चुकी है बीते हुए कल में एप्लिकेशन इंस्टिट्यूट ने रिलीज की है आप सब लोग जानते हैं कि NTA इंटरेंस एग्जामनेशन को कंड़ेट कर आता है और जो IFT का इंटरेंसल बिजनस का प्रोग्राम है MBIB 23 और 25 के लिए निकाल अगया है अब 18 दिसंबर 2022 को कैट के करीब 8-10 दिन बाद संडे को ये एग्जाम होना है फर्दर डेटेल्स हुए है वो आपको NTA की ये जो नोटिफिकेशन है NTA का इस पर आपको मिलेगा तो 39 2022 मतलब 30 सप्टेंबर 2022 को ये एप्लिकेशन आई है और 14 ग्यारा 14 नवंबर 2022 इसकी लाज्ट डेट है और फिर से इन ओल इस सब का डेटल यहां पर दिया हुआ है उसके बाद मैं आपसे बात करता हूं कि जो प्रप्रेशन की अगर हम बात करते हैं यहां पर प्रप्रेशन की हम बात करते हैं तो कॉंटिटिटिटिव अनलेसिस रीडिंग कंप्रियंस और वर्बल इबिलिटी डेट इंटर्प्रेटिशन लॉजिकल रिजिनिंग जैनल अवियरनेस इनके पीवाई क्यूंके इसाबसे आपको कुस्टिंस का नमर अव कुस्टिंस का पीपर के इनके बाता देते हैं कि एक वांट्स में जो कोस्टिव फाई अभी तक देखे गए हैं अत्री अर्म वर्बल इबिलिटिव के अंदर 30 ओर य डियाई एंड एलार के अंदर आनर 20 कोस्टिंस और जनल और के अंदर 20 questions यह आपके questions paper के अंदर number of questions और section wise जो questions है उनका composition है हमारे यहाँ पर अगर हम प्रप्रप्रेशन की बात करते तो quantitative analysis के लिए हमारे यहाँ पर जो set of content है उसमें book 1 sufficient है reading comprehension, verbal ability वो भी उसके लिए book 1 हमारी smart education का content उसकी sufficient data interpretation logical reasoning के लिए भी same case है and general awareness के लिए हम specifically जो हमारा bulletin आता है उसके अंदर हम trade and commerce and economy की news को cover करते हैं contemporary development को cover करते हैं और जो हमारा bulletin के साथ सथ जो हमारा static का content है वो भी sufficient है इस exam के लिए so other details के बारे में बात करता हूँ तो यह browser है आप इसे detail में पढ़िए उसके बाद NTA की site पर यह previous question papers है यहाँ पर जाकर क्या previous question papers download कर सकते हैं और this is all I wanted to discuss with you you can please subscribe to our new tube channel there you will be finding a lot of lectures जहाँ पर आपको quantitative aptitude, reading comprehension, data interpretation, logical reasoning, channel related, बहुत सार आपको content मिलेगा, please subscribe to our youtube channel and please keep on visiting our youtube channel, thank you